बोलंद निवाज ये लगला की लेज़ हलो फ्रेंड्स वेलकम टू यूट्यूब चरल यात्री सुसिल और दोस्तों आज हम जहां जाने वाले हैं उस जेगे का नाम है आबा नेरी थम्नेल्स वगरम से आप पता लग रहा होगा आपको कहां पर जाने वाले हैं तो आज की राइड जो है हमने डिसाइड करी है जाने के लिए तो इसमें दो-तीन प्लेसेज अप लोग हम लोग बिजिट करेंगे उसमें हो सकता है बहंडा रेज की बावडी भी हो सकती है आभानेरी तो हमको चलना ही है और उसके साथ में अगर पोसिबल हुआ अगर ज्यादा लेट नहीं होते हैं तो जाएंगे हम मेंधिपुर के बाला जी के और फिर वापस बैक टू पैवेलियन तो चलिए चलते हैं राहूल ने बाइक अरेंज की है और वो बाइक लेके आ रहा है अभी गोरव टावर के आ करने की लिए बोलो डिए बोलो अबना विडियो देखते लेकिन किया सबस्क्राइब नी किरतें जाinkल गर्रें चैसे आप वेडियो देखे उसे लाइक सब्सक्राइब और शेयर जहरूर करें तो आज इस बाइक पर दुखाता हो और कि अप्र यसे झाल झाल तो फ्रेंड्स अभी हम लोग पहुँच चुके हैं दोसा दोसा क्रोस करने वाले हैं और व्यू का मज़ा लीजिए जारा दूरी पे नहीं है अभी थोड़े दिर में पॉंचने वाले हैं फस्स देस्ट नेशन के तो पहले जल्दे हैं भांडा रेज की पावडी पे पहुच चुक आप अपर आओ नहीं है यह बांडा रेज की पावडी यहीं पे एक आस पास पास पावडी बंडा रेज की इस तरह पे अच्छाब कितनी दूर हैं कोण सी है फैमस वहां पे देखने के लिए फैमस कोण सी है अच्छा बढ़ी आएगा चलो चलते हाओ जी किस तरब से जाना पड़ेगा कि अच्छा था था कि अच्छा था था है को एक अच्छा था निए अच्छा था था है इंखने लाइगा बढ़ी ना जो पहले देख याथे रहूं जी करना चारा दूर थोड़ी है यहां से झाल झाल कर दो कि यह को इस लिए पोज गये हम बिक बावरी भंडा रेज को प्रेंड अभी हम लोग को फोटारेज ही पाउड़ी पहते हैं अब अब आज व्यू लेते हैं आप लोगों के निये और एंजोई दिस नियूग यहां से है बहुत ही शांदार व्यूग देख पारे होंगे आप दीटेगे रहा है यह बता साथ है बता साथ है ना इस पुराणे जबाने का कुवा है राज्तान में पानी की कमी होने के गाणन यह बावडिया बनाई जाती थी तो इनमें बारिस के टाइम पर जो बारिस हो दीती है पानी को यहां पर इकटा किया जाता जो काफी तिनों तक लोगों की प्यास पूचाता था लेकिन अभी तब खूच चुकी है वारिस भी नहीं होती पानी कटा भी नहीं होता प्रेंड्स कैसी लगी भांडा रेस की पावडी कमेंट करके बताए और अब फोरा साथ बहुत पेज हो चुकी है जो कुछ कोल्डरिंग बगरें लेंगे उसके बाद में निकलेंगे तीधा चांद बावडी हावा नेरी तो चलते हैं अभी यहां से तो निकलते हैं झाल कर दोग्स कर दो में कर दो दो अजय कर दो दोगा है कि अब लोग पहुंच चुगें आब अनेरी की बावडी और दरसल इसे चांद बावडी कहते हैं पुराने टाइम में किसी महराजा ने चांद महराज ने यह बावडी बनवाई थी और इस बावडी के बारे में एक कहानी है कि एक लगो यह हम्रुनों कि हमें हभी होगी और अब हो जो यह इगे insight replicate में में कंपलीट अब यह बना है ने मियो कीछ एक लिखए कोवग 오른ेर्वाव拡़ों तो वो मैं आपको दिखा दूँगा आप यू पाउस करके पढ़ लीजिए गा और यहां के बारे में इस बावडी के बारे में एक खास बात यह है कि यहां पर कोई काफी टाइम पहले कोई बारात आई थी तो बारात इसमें देखने के लिए गुशी और आज तक वापस नही है तो वो साइद बारात उसी रास्ते से निकल भी होगी और पता ही नहीं चला कहां चले गए क्या हुआ क्या नहीं हुआ कई वेग्यानिक लोग भी आए और कई लोगों ने देखा इसे लेकिन वो कुछ भी पता लगानी पाए और पीछे जो हर्षत माता का मंदिर आप दे कुछी मूर्ती स्थाभित की गई तो अभी चलते हैं और अर्शत माता का मंदिर और चांद बावडी दोनों का व्यों आपको दिखाते हैं लेकिन उस से पहले मैरे पुद की भी बैटरी डाउन है और मेरे केमरे की भी बैटरी डाउन है तो डोरों को करते हैं चार्ज और चलते हैं अंदर दोस्तों बैटरी हो गई चार्ज और अभी आपको पहले तो इस पी दिखाते हैं यहां पे जो लिखी हुई है पंथर के उपर और उसके बाद जाते हैं अंदर का वियू लेंगे बहुत अश्चा आपके लिए तो चले चलते हैं अंदर चलिए अप सीधे अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं बहुत ही खुप्सुरत चांद बाउडी झै का खुप्सुरत – रहाची खीके लोगे खाची ईधी का खुप्सुरत – बहुदी कि उया का खुपप्सुरतних हैं और इंदर्ण का लिए यहाची साओची झाल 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 तो दोस्तों कैसी लगी चांद बावुडी कमेंड करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक भी कर देना यार क्या लगता है उसने आपका तो करी देना इक बार लाइक तो एक ना रहूल जी पी कह रहे हैं कि अब चलते हैं हर्षत माता के मंदिर में तो यह है यहां की हिस्ट्री तो वीडियो को पोस्ट करके आप पढ़ लीजिएगा तो अब यह आपने दर्सन किये भोले बाबा के शिव बाबा के और अब आपको दर्सन कराते हैं सक्ति के फर्षत माता के कुछ फर्षत माता करें कुछ बश्ट अब क्या के लेंड़ीपर के बालाजीव वर स्वर्षत माता कर में लाइम के लाइन लगज के लिए लगज के लाइन लगज के लिए प्रेंड्स अभी पजरंग बली के दर्सन हो गए अभी दर्सन कर लिए बाला जी के और आप चलेंगे सीधा दोशा जो भी चाई पीने के लिए रुके थे भाई की दुकान पर भाई दिखाना आपका अब कर बाई नाम गये आपका अंका शर्मा अंका शर्मा जी चाई बनाओ यह बढ़ी है बढ़ी है अब भाई साब हम चाई पियेंगे उसके बाद जाएंगे पहले कहीं नी जाएंगे बतार हो आप जिना है ठीक है भाई थैंक्स पोटी चाई के लिए तन्यवाद कि दो बार क्यों बोला कि मैं अंग्रेजी में बोला हिंदी में बोला क्यों बोला चलो खर बोई बाद ने बोल दिया तो बोल दिया क्या हो गया झाल रड़ाद के लतार हो आप जाएंगे रड़ाद थाएंगे वेशने पुछने के लिए याण और लाएंगे बोला आप बोला गया चलो खर दो arrived कि ये लो जी आ गए हाइवे बे और अब देखते हैं इसके कान मरोड के देगें कितनी तेज दोड़ती है यह अगरोड दिया जी पूरा मरोड दिया जी एसी के बहुत गई जी दोस्तों अभी पहुंच चुके हैं नेलकंट बादेओ दोसा में और अभी सीडिया जड़ रहे हैं हम लोग बहुत सारी सीडिया है और पसीन आ रहा है यहां से पसीन आ रहा है और नीचे तक जा रहा है पता हमी कहां पहुंच रहा है पर पसीन बहुत आ रहा है तो बात ऐसी है इस वीडियो को करते हैं यहीं पर क्लोस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को पूरा देखिएगा और क्या बूलू अच्छा वह सब्सक्राइब करने के बाद में एक बैल घंटी दिखाए देखिए आपको तो उसको भी दबा लेना ता कि नेक्स्ट टाइम की वीडियो आएगा तो आपको पता लग जाएगा ठीक है ना तो अभी आप एंजोई करिए व्यू निलकंट पहादेव का और दोसा के आसपास के एरिये का व्यू में आपको यहां से दिखाता हूं बहुत ही शामदार है वो देखिये और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई अपको प्याओगा लोग आपको यहां से दिखाता है अपको अपको आपको यहां से लोग से घटली को बढ़ाई अजाबादा उने शाली का विवेस को यहां से ले चाहं से विग्यों अजाबाधार है